नमस्कार प्राइम टीवी में आपके स्वागत है मैं हूँ आपके साथ शुक्रा मैं रोतरा शुरुबात करते हैं उत्रप्रदेश खबरों की गोरकपर के गोरकनात मंदिर में पुलिस कर्मियों पर हमले के आरोपी एहमद मुर्तजा अबासी पार यूए पीए के तहत केस च के द्वारा गोरकपर कोट में लगाई गई यूपी एक्ट की धाराओं में ये खुलासा हुआ है मुर्तजा के ऊपर गैर कानूनी गतविधियों रोगथाम अधीनियम यूए पीए की 16, 18, 20, 40 धाराएं लगाई गई हैं इसमी आतंगवादी कृत्त के लिए सजा धारा 16, स मुर्तुजाब बाफी को और मानी नियाले ने मुर्तुजाब बाफी को चुकि इसमें धारा की बड़ोतरी कर दी गई यूपा लगा दिया गया है तो इस वजह से इस केस को ATS कोड लखनों में ट्रांफर कर दिया गया है यूवी पीएक्ट की धारा 16, 18, 20, 40 में रिमांड स से हत्या कर दी गई है घटना की जानकारी होने पर हड़कम पमच गया इस्थानिय पुलिस से लेकर SSP तक मौके पर पहुचे डॉग स्कॉट और फोरेंसिक टीम भी जाच परताल कर रही है एक ही परिवार की इतने लोगों की हत्या से गाउं में दहशत का महौल है तो ही ADG प्यागराज की निगरानी में मामले की जाच के आदेश दिये गए है वहीं से मामले में प्रशांत कुमार ADG Law & Order प्रशांत कुमार ने ये बयान दिया है एक ही परिवार के पांच लोग मृत पाए गए हैं ये सूचना सुबह प्राता ही मिली है और इस पे सभी अधिकारी पर मौके पर हैं हमारे इसके अलाएव फॉरेंसिक टीम हमारी डॉग स्कौार्ट सभी लोगों ने उसका मुखटना सल का निक्षन किया है अभी भी सभी को एक एकरत रूप से परिशन किया जा रहा है और कोई भी व्यक्ति जो इसमें दोशी होगा उसको बक्षा नहीं जाएगा शाषन और डीजीपी के तरफ से यहीं निवदेश मिले हैं कि एडीजी प्रियागराज जून के निकट परिशन में इस गटना की विवेशना की ज पनी के हत्या के आरोपित शातिर अपराधी मुनीर एखमद को शनिवार को बिजनौर की कोट ने 10 साल की सजा और एक लागका जूर्माना लगाया है जबकि इसी मामले में उसके साथी रिहान को 5 साल की सजा और 50,000 का जूर्माना की सजा सुनाई गई है ऐसे के साथ अदालत उनकी हत्या हो गई थे उसमें ये मुनीर नेम्ड थे और 2016 से ये जिए मुनीर पर 36 केस थे अब 35 केस रेखा है इसमें 10 साल की सजा एक लाग रुपे जुर्पाना हो थे कौर्ड नमबर 5 डाक्टर विजय कुमार ताजियान पेडी गई यूपी का बांदा जिला वैद खनन और ओवर लोडिंग के लिए जाना जाता है यहां प्रशासन और एक खनिज अधिकारी की नाक तले रात दिन पोकलेंड मशीनों से अवैद खनन किया जाता है जिससे परिशान होकर पेड़ित किसान ने जिला दिकारी को ग्यापन देते हुए नियाई की गुहार लगाई है और कहा कि विरोध करने पर जाती सूचक शब्दों का इस्तमाल करते हुए जान से मारने की धमकी दी जाती है जिसके बाद किसानों ने जिलाधिकारी से निवेदन किया कि उसकी जमीन उसे वापस दिलाते हुए दबंगों पर कानूनी कारेवाई की जाए यूपी बोर्ड अंग्रीजी के पेपर लीक मामले में गिरफतार हुए तीन पत्रकारों के लिए कई लोग एकजुट हुए हैं और बलिया बंद पूरी तरफ से सफल रहा बलिया के नगर पालिका, नगर पंचायत और चोटे-चोटे कस्बे की दुकाने बंद रही यहां चात्र नेता व्यापारी संगठान पत्रकारों को कदम से कदम मिला कर चल दे का काम किया वहीं इस एतिहासिक बंदी में जनता का भी समर्थन मिला है, खास बात ये है कि पूर्व विधाया का सुरेंदर सिंग दुकाने बंद करते नजर आए सिक्षा को बढ़ावा देने के लिए स्कूल चलो अभ्यान चलाय जा रहा है, लेकिन स्कूल प्रशासन के लापरवा ही चात्रों पर भारी पड़ती नजर आ रही है ताज़ा मामला राज़ानी लकनो का है, जहां गोमती नगर के नवाब पुर्वा इलाके के टीडी गर्ल्स इंटर कॉलेज के चात्रों को स्कूल की मार्कशीट से उनके नंबर ही गायब दिखे हैं वही सपूरी मामले में प्रिंसिपल और स्कूल प्रबंधन ने पल्ला ज़ाड़ते हुए कहा कि स्कूल प्रशासन कुछ नहीं कर सकता, वही कुछ और भी स्कूल हैं जहां पर इसी तरीके से बच्चों की मार्कशीट के साथ खिलवार हुआ है अखिला तो सब सासन ने करा दिया है, सासन से हम लोग लगाता बरियात करते रहे, तो सासन ने सासना अदेश जारी कर बच्चों का प्रवेश्ट तो सब जिगे हो चुका है, परन्त ये नंबर नहीं होने के करण बच्चों को दिक्कते तो आ रही हैं जब ये बच्ची कही फारम भरेंगे तो उसमें उनके आंक ही नहीं और सबसे पहले हाई ये स्कुल के आंक ही चड़ाए जाते है, तो हमारा प्रियास बराबर है, सहिकारता बहुन में कल कारिक्रम है, डिप्टी सीम साब पाठक की आएंगे, गुलाब दुमाने मंत्री चड़ा दीजे, नमर चड़ा दीजे, इसमें हम लोगों की तरफ से कोई भूल नहीं हुई है, कहां से गरबड़ी हो रही है, जैसे कच्छा 11 के 12 में कर दिया है, वैसे 9 वालें के 12 दस में चड़ा दीजे, इस तरीके के हमने बहुत सारे अनुरूत किये हैं, और हमारे प्र दिवसों पर रोक लग गई थी, तो वहीं अचवार सहिता हटने के बाद आज से और एमे सदन तहसील में पहला तहसील दिवस का आयो जन किया गया, तहसील दिवस में आने वाले सबसे ज़ादा फरियादियों में जमीन से संबंधित मामले थे, जिसको लेकर जुला दिकार को सकत हिदायत और चिताब दी देते हुए कहा कि जो भी फरियादी आए उनकी समस्याओं का शीग्र से शीग्र और शत प्रतिशत निस्तारण किया जाए पर जो भी प्रातना पत्र कराने के लिए वह समय पद्र प्रक्रिया बियो जांक 15 अनकी जामच हो जाए और उसका निस्तारण मौक्य पर जाकर को जह, और मेरे दौरा समय समय पर ये बीच चेक किया जाता है उनका बहुत इक सत्यापन किया और कॉल करके उन सभी प्राथना पत्रों में जो प्रार्थी होता उनका फीडबैक मिलिया जाता है तैसिल दिवस बहुत पुरानी हमारी सड़कार की योजना है और केवल आचार संगिता के वज़े से कुछ दिन रुख जाता है आचार संगिता खतम हुए आज पहला तैसिल दिवस है और इसको हम लोग ने अख़बारों में दिया था काफी लोग आ रहें बर देरे देरे लोग इससे जानकारी हो जाएगी तैसिल दिवस सुरू हो गया है तो ठीक है इनके जो भी आएंगे उनका प्रात्नापत का निस्तारन कराया जाएगा दिर्दादित सम्याव खबर बदायू से है जोहन अबालिक लड़की को बंधग बनाकर कई दिनों तक एक शादी शुदा यूवक अवैद संबनाता रहा लड़की ने आरोप लगाते हुए कहा कि कुछ दिनों पहले उसके रिष्टधार ने अपनी मा की तबित खराब कहकर किशोरी को अपने को तहरीर दे कर निया कि गुहार लगाई है किसके साथ हुई थी सादिया अब आजी तो जब इस लड़की को बिलाने आया था यह तब आप कहा थी घर पे ते लिए करके गए तें दवाई के बहाने पैर ते बोले तीन दिन के बाद हम ले जाएंगे समान लिए हमने तीन द कि अधिशित करते हैं इस ने ताइम हो गया इस ती आप यह तो तब से आपको लेने भी नहीं आए ना कोई खर्चा दे रहें जिए हमार मापाप इस प्रेसार नहीं हमारो करना वह घर पे लेने आया था कि मेरी मम्मी की तवियत खराब है मम्मी से बोला कि अब लप्सा को कि कहने लगा तुम घर नहीं जाओगी नींद की गोलिया देता था जब नसबा को मेरा नसा उत्रा तो मैंने फोन रखाता मैंने फोन भाईया को करा है मुझे यह लेने आ जाओ भाग गया हुआ तो मुझे बंद कंपरे में वहाग गया हुआ से हमारी बेन को लड़का लेन करा हुआ हमने वेज दिया हुआ हुआ जाएके लड़की संग में नावास्त बखारी कमारें बंद कदी कुछ भर पे तू ना जाएगी लड़की हमारी कान हुआ रही हुआ रही हुआ रोचिलाएगी इसने नींद की गोलिया देता सो याथी सोय के जगी ता पून करो भर हुआ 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 ह पर उसके बाद हमने कारवाई की खबर फरीदबाद से हैं जहां सेक्टर दो में आई एमटी चौक के पास आठवी मंजल से गिर कर मजदूर की मौद हो गई बता दे कि मजदूर नियू निर्मार्ड की साइट पर सरीया बांधने का काम करता रहता था हाथ से बाद मौके पर हाची और अमरितक के परिवार को सूचना दी गई जिसके बाद इस शौक को कबजे में लिया और मामले की जाच में जुटे खबर सिधार्टनगर से है जहां पुलिस ने 102 गमशुदा मुबाईलों को बरामद करके उनके मालिकों को सौपा है और मुबाईल पाकर लोगों के चहरे खुशी देखने को मिली बता देगे पुलिस की सर्विलांस टीम ने कड़ी मेहनत के बाद बरामद किया है इन फोनों को जिसकी कीमत लगबाग 12 लाख रुपए है वहीं पुलिस कप्तान ने बताया कि मुबाईल बरामद की में लगी टीम को 10,000 रुपए का पुरुस्कार भी दिया गया मुबाईल बरामद की हैं लगबाग 102 मुबाईल हैं जिनके कीमत मार्केट में 10-12 लाख रुपए है और यह विबिन लोग हैं जो अपने जनपस इदार्ट नगर के हैं और गया जनपत के भी रहने वाले हैं जिनके मुबाईल बूम हो गए थे या कहीं ट्रैवल करते टाइ संगम विहार का लॉनी में शनिवार सुभा उस वक्त हड़कम मच गया जब जिम जा रहे हैं एक शक्स को बाईक सवार दो बदमाशों ने गोली मार दी गोली युवक के सीने में लगी जिससे युवक वहीं बाठा रहे गया और मौके पर बदमाश परार हो गए वह इंसान शुदेश देश भी पोलिस को सुचना में रहे लगभग पाउनी नमजी का असपास युवक नचिम करके बाहर लेकलता हुशने जो लग मार से क्या है कि अब बोली मार से कुछना में लग पर आगे पता किया है आपनी दूद का रहों पर करना ता और ब्याज कर भी काम कर जिम करके बाहर लेकलते हैं एक गोली मार से क्या है और देखते ही देखते लगबग चार बीगा गेहूं की फसल खराब हो गई सूचना पाकर एस आई घंशाम और डायल 112 मौके पर पहुंची और वहीं मौके पर पहुंची फायर ब्रिगेट की टीम ने ग्रामीडों की सहायता से आग पर काबू पाया मतादे कि जपूरे मामने में विद्द विभाग की बड़ी लापर वही सामने आ रही है कि नाम क्या हपता है क्या हुआ है आधी लगी है और पर से लकभगyr कितना नुकसान हुआ कि凌क साधे खागर हुआ है कि टोटल के लापकिए तीन साधे तीन लगात होगा ही है आज के आधुने की यूग में अंदोविश्वास पर विश्वास करने वालों की कमी नहीं है यह अंदोविश्वास कई लोगों पर भारी पड़ सकता है इसे ही एक मामला इगलास कोतवाली छेतर से सामने आया है इगलास कोतवाली चेतर के एक गाओं का ये मामला बताया जो आ राही जहां महीला का जाड़ फोक से इलाज करने के नाम पर गाओं सतलोनी के मौलवी ने भूत उतारने के नाम पर महीला से छेड़ चार करते हुए जान से मारने का प्रयास किया जिससे उसकी तबियत और फ्थाने में तहरीर दे कर चार लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराया है पुलिस ने आरोपी मौल वी आस मुहम्मद को हिरासत मेले का छेड़ चार और मारपीट का आरोप में कारिवाई की है तो आप आपको कैसे पता पड़ा के साथ मारपीट हुई है नहीं वहाँ पर मेरे चाचा का लड़का मौजूद था उस टाइम कर चोट इसके बारे घंबीर है पूरे शरीर पर चोट इसके बीमारी क्या थी उपला वह था चक्कर अवा का चकर था तो अग्राम सत्रावडी कला में ठाना इवलाज में एक महिला महिला की परोशी मौल्मी द्वारा धान फोक के नाम पर दाखिय मारपीट की गई है उसके जारी द्वारा मौल्मी आज ल प्रशासन दुकाने का भी प्रयास किया तो अहीं बंद की अपील करने निकले व्यापारी नेताओं के पुलस प्रशासन से नोक जोग भी हुई जिला प्रशासन दुकाने नहीं खुलवाने में नाकाम रही तो वहीं निर्दोश पत्रकार की रिहाई और दोशियों पर कारेवाई की मांग पर पत्रकार अड़े रहे पत्रकारों की ग्रिफतारी हुई है पत्रकार मुर्चा पत्रकार संजीत मुर्चा पत्रकार संगठन के कई संगठन इसकी लड़ाई में लड़े रहे हैं और आज जो बलिया बंद का होन किया है वेपार मंडल ने घूंघूंकर वेपारियों से इसमें स्वेथी की मांग पी है त्वेचा से लुग बंद किये हैं और इसका बरपूर समय पन किये है अधिवक्ता मनोजाय हम सिविल कोड बलिया पत्रकारों के सम्मान में पूरा बलिया आज मैदान में है और हम लोग पूरे बलिया को बंद कराने के लिए हम लोगों ने सहर की सणकों पे घूमा और हम लोगों ने देखा कि कहीं हमें बंद कराने के जुरोत नहीं पड़ी हर मुहले में हर गली में सारी की सारी दुकाने बंद थी अगर एक दुकाने गलती से खुल गए थी जिनको जनकारी नहीं थी उनसे हमने सहयोग की अपील की को तुरंट बंद करके सारे लोग सहयोग किये हैं और पूरा बलिया बंद है कहीं भी दुकान खुली नहीं है देखिए सब्सक्राइब करने के लिए गाड़ी को भी उन लोगों ने बंदी करने का काम किया और कोतवाल केते रहें कि काल ने बंद किया आपस ने दूसरे पे खरते रहें कुट्सक्राइब के साथ ऊंने बंद करने को भी ऐन लेकिन लेकिन फिर भी सारे वीअपारी उतसाहित थे और व्यापारी ने खुळी दुकाने नहीं बंद की है किसी को कुछ कहना नहीं पड़ा है, हम लोगों ने घूम करके देखा भी है, सब सारी दुकाने स्वता रूप से स्विक्षित रूप से सारे लोगों ने बंद कर रखता है, किसी को हम लोगों ने कोई जोड़ दवाव नहीं दिया है, सब ने प्यार से सभी लोग पत्रकारों समर्थन में दुकानों को बंग की हैं और इसके लिए हम सभी व्यापारियों को धन्यवाद देते हैं जो अज अपने घर से ही नहीं निकला है और सब लोग अपने घर में आराम से बैठे हुए हैं और पत्रकारों का समर्थन करते हैं रिपोर्ट के अनुसार पिष्टे चॉब्स घंटे में 975 नए कोविड-19 मामले दर्ज किये गए है। नए आकलों के साथ ही देश में अब तक कुल संक्रमेतों किस संख्या बढ़कर 4,30,44,947 हो गई है। वहीं इस संक्रमण के कारण 4 लोगों की मौत हो गई है। इसी के साथ ही मौत को किस संख्या बढ़कर 5,21,747 हो गई है। रिपोर्ट की अनुसार वर्टमान में 11,366 एक्टिव मामले हैं और कुल संक्रमेतों का 0,03,03 प्रतीशत है। उतरप्रदेश की खबरों में फिलहाल इतना ही देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे हैं प्राइम टीवी।